Welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सभी? आज मैं आपके साथ बहुत ही चार यूनिक DIY शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए देखिए मैंने एक्रेलिक कलर के जो शीशियाँ रहती हैं उनके ऊपर का जो ढक्कन है वो ले लिया है और कार्डबोर्ड की आपको ज़रूरत पड़ेगी और इसमें हमको सर्कल ड्रॉ कर लेना है। ड्रॉ करने के बाद में इनको हमने कट कर लिया है। आप यहाँ पर दो बना सकते हैं या चार भी बना सकते हैं। फिर वॉल पुट्टी का एक स्मूथ डो बना लीजिए। इसमें सिर्फ पानी मिलाकर मैंने डो बनाया है और उस जो हमने पेस्ट बनाया है उसको इस ढक्कन के अंदर भर देंगे ताकि थोड़ा सा हैवी हो जाए, रखने पर यहाँ वहाँ हिले नहीं। और फिर ये जो मैंने कार्डबोर्ड कट किया है इसके ऊपर हम लेडीज और जेंट्स, अंकल और आंटी का ऐसे पैटर्न ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए ड्रॉ करने के बाद इनमें कलर मैंने अपने मनचाहे कलर्स कर दिए हैं, ब्राइट कलर किए हैं और यहाँ पर मैं थोड़ा सा गोल्डन पेंट से हाईलाइट कर रही हूँ। आप यहाँ पर चाहें तो स्टोन्स वर्क भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए कितनी जल्दी फटाफट से बनकर हमारे एक क्यूट सा DIY रेडी हो गया है। आपको कैसा लगा है आप मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ऐसे ही कुछ हटके क्राफ्ट देखने के लिए। तो चलिए अभी इनको हम देखते हैं कि किस तरीके से इशारे करेंगे। <laughs> तो अभी देखिएगा ये अंकल देखिए बार बार आंटी की तरफ झुकने की कोशिश कर रहे हैं, बट आंटी शायद से रूठी हुई है, कोई बात नहीं है, हम इनको इनके घर पे बैठा देते हैं। तो मैंने कल एक DIY बनाया हुआ था, एक्चुअली वो मनी प्लांट को कैसे डेकोरेट करें वो वीडियो था, तो उस पर ही मैं इसको डेकोरेट करूँगी। तो इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर राउंड शेप का ये मनी प्लांट ऐसे डेकोरेट किया हुआ है और इसके बीच में मैंने इन दोनों अंकल आंटी को बैठा दिया है ताकि यहाँ पर आराम से मेरे पौधों की देखभाल करते रहेंगे। तो देखिए कितना क्यूट लग रहा है। तो चलिए मिलते हैं अब सेकेंड DIY की तरफ। तो उसके लिए आपको एक लकड़ी का टुकड़ा ले लेना है या फिर स्केच पेन का ऐसे पीछे का हिस्सा और जूट रोप आपको चाहिए रहेगी और ये पेस्ट चाहिए रहेगा आपको वॉल पुट्टी का। आप यहाँ पर क्ले भी यूज़ कर सकते हैं जो मोल्डेड क्ले आते हैं। फिर उसके ऊपर से आपको ऐसे रोल कर देना है और यहाँ पर इस तरीके से देखिए आप देखते जाइएगा कि किस तरीके से मैं यहाँ पर पेस्ट कर रही हूँ। मैं एक्चुअली यहाँ पर एक पांडा बनाने की कोशिश कर रही हूँ। आप मुझे नीचे कमेंट्स में बताइएगा कि मैं पांडा बना भी पाई या नहीं बना पाई हूँ। तो देखिए इस तरीके से हमने इसको बना दिया है और पानी की हेल्प से हम इसको स्मूथ कर देंगे और इसको सूखने के लिए हम दो से तीन घंटे आराम से रख देंगे। ये पूरी तरीके से अच्छे से ड्राई हो जाएगा। अगर आप इसे धूप में रखेंगे तो और भी जल्दी ड्राई हो जाएगा।
तो देखिए इस तरीके से हमारा ये सेकेंड DIY भी रेडी हो चुका है। इसको आप किसी भी पौधे के ऊपर या फिर अगर आपने टोप टोपियारी बनाई हुआ है तो वहाँ पर इसको आप ऐसे लटका सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा लगेगा ऐसे झूला झूलते हुए। तो इसका जो दोनों सिरा है ना, वहाँ पर आपको जूट रोप ऐसे बाँध देना है और वहाँ पर आप इसको हैंग करिएगा। मैं अभी आपको दिखा देती हूँ कि किस तरीके से ये लगेगा। तो कलर कर दिया है और कलर करने के बाद में हमारा जो क्राफ्ट है वो कुछ इस तरीके से लग रहा है। तो ये देखिए हैंग करने के बाद कैसे एकदम से क्यूट सा लग रहा है। आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट्स में बता दीजिए। थर्ड DIY के लिए कार्डबोर्ड में मैंने ये बटरफ्लाई शेप कट कर लिया है और इसी में मैंने दो बटरफ्लाई का जो शेप था वो कट करके निकाल दिया है। तो आप अपने मन चाहे अकॉर्डिंग छोटा बड़ा जो भी है वो बना सकते हैं। मैं अपने ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पर उसका साइज़ रखी हूँ। ये देखिए इस तरीके से हमने हम अपने बटरफ्लाई के जो पीसेस थे वो कट कर लिए हैं और इसके ऊपर हम वॉल पुट्टी का एक सिंगल लेयर लगाएँगे ताकि ये हार्ड हो जाए और जब हम इसको कहीं पर भी डेकोरेट करें तो बहुत जल्दी ये ख़राब ना हो कार्डबोर्ड की वजह से। तो ये देखिए इस तरीके से हो गया है। अब हम इसमें अपने मनचाहे कलर करेंगे। मैंने यहाँ पर ब्राउन कलर लिया है। आप यहाँ पर रंग बिरंगा कोई भी कलर कर सकते हैं, ऐसा कुछ डिसाइड नहीं है कि आपको इसी तरीके से रखना है। हमें गार्डन में डेकोरेट करना है तो हमको थोड़े से ऐसे कलर चाहिए रहते हैं जो बहुत ज़्यादा खुल के देखने में अच्छे लगे, क्योंकि हमारे प्लांट्स ग्रीन रहते हैं तो उनके ऊपर रंग बिरंगे इस तरीके से जो चिड़िया वगैरह रहते हैं ना, बहुत अच्छा लगता है देखने में। तो इस तरीके से देखिए आप कलर कर लीजिए। मैं यहाँ पर थोड़े से डॉट पैटर्न यूज़ कर रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग कलर कर लीजिएगा। ये देखिए तो जल्दी से फटाफट हमारी बर्ड्स भी बनकर रेडी हो चुके हैं। आप इनको कहीं पर भी हैंग कर सकते हैं। इसके पीछे एक तार चिपका दीजिए फेविकोल या ग्लू की हेल्प से इस तरीके से, और इनको भी डेकोरेट जो हमारे पीसेस हैं वो बनकर रेडी हो चुके हैं। बहुत ही जल्दी बनने वाली ये क्राफ्ट है, आपको बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा। हाँ, अगर आप इसके ऊपर वॉल पुट्टी नहीं लगाना चाहते हैं तो आप उस पार्ट को बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। आप इसको सिंपल कार्डबोर्ड से भी बना सकते हैं।
तो ये देखिए किस तरीके से मैंने इसको हैंग कर दिया है और मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है। तो चलिए हम मिलते हैं फोर्थ DIY के लिए। तो यहाँ पर मैंने ये पिस्ता सेल्स ले लिए हैं और आपको इस तरीके से जो हेयर पिन, जुड़ा पिन रहते हैं ना, वो ले लेना है या फिर तार। और इसको मैंने इसे बीच में से कट कर लिया है और दो दो जो पिस्ता सेल्स हैं उनको ग्लू की हेल्प से या फेविकोल की हेल्प से यहाँ पर आपस में इस तरीके से चिपका देंगे एक बटरफ्लाई का शेप देते हुए। और इसमें जो बीच में है ना, पीछे की साइड से हम उसमें जो तार हमने कट किया था वो लगा देंगे ताकि हम इसको अगर किसी भी गमले के ऊपर ऐसे रखना चाहें तो हर आसानी से हम उसको वहाँ पर गपा सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से। और अभी तक मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट करना मत भूलिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो इस तरीके से देखिए आप ग्लू की हेल्प से इसको अच्छे से चिपका लीजिए और अगर फेविकोल से चिपका रहे हैं तो थोड़ा सा आपको इसको सूखने में समय देने के लिए छोड़ना पड़ेगा, बट ग्लू गन से ये थोड़ा जल्दी हो जाएगा। इस तरीके से देखिए और फिर मैंने आठ पीसेस इस तरीके से बना लिए हैं और उसमें अपने मन चाहे मैं कलर कर दूँगी। आपको जो भी कलर पसंद है आप वो रंग बिरंगे कलर इसमें सारे ही कर दीजिए। तो सबसे पहले मैंने अपना फेवरेट कलर लिया है रेड, इससे हम यहाँ पर कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। फिर मैंने गोल्डन कलर का थोड़ा सा किनारे किनारे कोट कर दिया है ताकि ये धूप में या फिर वैसे थोड़ा साइन करेगा। आप यहाँ पर ग्लिटर वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से मैंने कर दिया है।
सुनवाई ऐपवा डाउनलोड करिए ओमे वहाँ ले पहुँच गइलन जहाँ शिकायत करे के बा तो ओमे पुलिस सेवा में का।
तो चलिए अब मैं इनको भी आपको लगा के दिखाती हूँ कि ये किस तरीके से लगेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से है और मैं इनको जहाँ पर भी चाहूँ वहाँ पर ऐसे रख सकती हूँ और ये देखने में बहुत सुंदर लगेंगे। तो आपको ये सारे क्राफ्ट्स कैसे लगे हैं? और यहाँ देखिए आंटी गुस्सा होकर अंकल से जा रही थी, बट मैंने उनको वापस बुला लिया। आपको ये सारे क्राफ्ट्स कैसे लगे मुझे नीचे कमेंट्स में बताइएगा। तो फिर कल मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Bye bye.